जय हिंद दोस्तों, आप सब पुलिस की भर्ती के लिए अच्छे से लगे हुए हैं, मेहनत कर रहे हैं। आपने अपनी माता पिता से जो वर्दी का वादा किया है उसके लिए आपको अपनी जान लगानी है, मेहनत करनी है, जीएस पढ़नी है, हिंदी पढ़नी है, रीजनिंग और मैथ पढ़ करके आपको एक अच्छा सिपाही बनना है। उसके लिए मेहनत करते रहिए। आज हमने प्रैक्टिस सेट की इस कड़ी में आज हम आपके लिए currentaffairs का एक सेट लेकर आए हैं और अच्छे से इसको देखते हैं। कोई भी प्रश्न हमारे गलत नहीं होने चाहिए, अच्छा हम स्कोर करें तभी हमारा सिलेक्शन होगा। ओके स्टूडेंट्स, तो पहला प्रश्न है, अयोध्या एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? ये आज की करंट है। अयोध्या एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? प्रभु श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, अयोध्या धाम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा या राम सीता अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो इसका आंसर है बी, महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। अयोध्या का जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है उसका नाम महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया है। ओके, यहाँ पे मैंने पिक्चर भी लगाई है, आप इसको देख सकते हैं। ये है महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। इसके बारे में कुछ तथ्य जान लेते हैं हम लोग, यहाँ पे देख लीजिएगा अच्छे से। अयोध्या में बना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया है। इस हवाई अड्डे का उद्घाटन 30 दिसंबर को माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जाएगा। उत्तर प्रदेश का यह पांचवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होगा, समझे, उत्तर प्रदेश का यह पांचवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होगा। इसके बाद देखते हैं अगला पॉइंट, उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश एकमात्र राज्य है जहां पर पांच अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। कौन-कौन से वो पांचों हैं वो बात आप रिवीजन कर लीजिए। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी में है, चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ में है, महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या में है, जेवर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नोएडा में है, कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कुशीनगर में है। ठीक है, इसी क्रम में उत्तर प्रदेश सरकार ने अयोध्या जंक्शन का नाम बदलकर अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन भी कर दिया है। इसको भी आप समझ लें, अच्छी चीज़ है, अच्छा प्रश्न है। ओके, हम लोग आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, देखते हैं हम लोग, बहुत अच्छा प्रश्न है। 1 जनवरी 2024 से उत्तर प्रदेश के पुलिस के नए जो डीजीपी हैं कौन होंगे? डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस कौन होंगे डीजीपी उत्तर प्रदेश के? 1 जनवरी से अजय कुमार, प्रशांत कुमार, रमेश कुमार, सुखदेव कुमार। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर है, प्रशांत कुमार जी। प्रशांत कुमार सर जो आईपीएस हैं वो 1 जनवरी से उत्तर प्रदेश के नए डीजीपी होंगे। ठीक है, उनको दिखा देते हैं, आप उनकी, उनको अच्छे से जानते होंगे। ये सर हैं प्रशांत कुमार, नए डीजीपी। ठीक है, आप मेहनत कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं पुलिस की, यही आपके सर होंगे जो उत्तर प्रदेश पुलिस के मुखिया होंगे। इन्हीं के अंतर, अंडर में आपको काम कर रहा, करना होगा। लगे रहिए, मेहनत करते रहिए। उत्तर प्रदेश के नए डीजीपी आईपीएस अधिकारी प्रशांत कुमार सर हैं जो 1990 बैच के अधिकारी हैं। वे मूलतः बिहार के निवासी हैं। अभी वो स्पेशल डीजी व्यवस्था के पद पर तैनात थे। ठीक है, ये हो गया। अगला प्रश्न, ये भी अच्छा प्रश्न है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसमें आंसर क्या होगा? ऑप्शन देखते हैं। न्यायमूर्ति प्रीतंदर कुमार, न्यायमूर्ति अरुण भंसाली, न्यायमूर्ति मनोज कुमार गुप्ता, न्यायमूर्ति अवधेश चौधरी। तो आंसर है बी, अरुण कुमार भंसाली। अरुण कुमार भंसाली, न्यायमूर्ति अरुण कुमार भंसाली हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होंगे इलाहाबाद हाईकोर्ट के। ओके, तो हम लोग देखते हैं ये अरुण कुमार भंसाली न्यायमूर्ति सर हैं। ठीक है, और इनके बारे में देख लेते हैं। इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होंगे न्यायमूर्ति अरुण भंसाली। न्यायमूर्ति जो है न्यायाधीश भंसाली राजस्थान हाईकोर्ट के वरिष्ठ न्यायमूर्ति थे। ये पहले राजस्थान में थे हाईकोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने उनका नाम केंद्र सरकार को भेजा है। ठीक है, उनका नाम जो है केंद्र सरकार को भेजा है। प्रश्न संख्या चार है, लगातार दो वर्षों से ऑनलाइन टीबी, जो टीबी होती है, रोग होता है, जिसे यक्षमा भी कहते हैं, ट्यूबरकुलोसिस, टीबी क्लिनिक चलाने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? ऑनलाइन क्लिनिक चलता था टीबी का, तो भारत का पहला ऐसा कौन राज्य बन गया है? दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार या राजस्थान? तो हमारा आंसर है अपना ही प्रदेश है उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश ऐसा पहला राज्य बन गया है जो दो वर्षों से ऑनलाइन टीबी क्लिनिक चला रहा था। ठीक है, इसके बारे में देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य है जो दो वर्षों से लगातार ऑनलाइन टीबी क्लिनिक चला रहा था। टीबी नहीं, टीबी है। उपचार में तमाम दिक्कतों का सामना कर रहे ड्रग रेसिस्टेंट टीबी रोगियों के लिए राष्ट्रीय स्तर पर ऑनलाइन टीबी क्लिनिक की पहल दो वर्ष पहले की गई थी। ओके, अगला प्रश्न, अट्ठाईस दिसंबर 2023 को, 28 दिसंबर 2023 को किसे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का सदस्य बनाया गया है? ऑप्शन ए सरस्वती सगुन सैनी को, विजय भारती सयानी को, ममता दीक्षित को, मेघा भारद्वाज को। तो इसका आंसर है बी, विजय भारती सयानी। विजय भारती सयानी को मानवाधिकार आयोग का नया सदस्य बनाया गया है। ये आप देख सकते हैं पिक्चर, ये जो हैं विजय सयानी जी हैं और हमारे जो अध्यक्ष हैं साथ में उनके अरुण कुमार मिश्रा जी ये खड़े हैं, उनको सदस्य सदस्यता ग्रहण करवा रहे हैं। यहाँ पे चीज़ें और देख लेते हैं उनके बारे में तथ्य। विजय भारती सयानी को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का सदस्य नियुक्त किया गया है। विजय भारती सयानी तेलंगाना हाईकोर्ट में वकील के रूप में प्रैक्टिस कर रही थीं। उन्हें महिलाओं के मामलों से निपटने व आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को निःशुल्क कानूनी सहायता देने के लिए जाना जाता है। राष्ट्रीय मानवाधिकार में आयोग में छह सदस्य होते हैं, ये जान लीजिए। एक अध्यक्ष होते हैं, पांच सदस्य होते हैं। ठीक, कुल छह सदस्य, एक अध्यक्ष, पांच सदस्य होते हैं। और वर्तमान में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के जो अध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं अरुण कुमार मिश्रा सर हैं, अरुण कुमार मिश्रा। ओके, अगला प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, छठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश में भारत ने महावाणिज्यिक दूतावास खोलने की घोषणा की है? महावाणिज्यिक दूतावास खोलने की घोषणा की है ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में, न्यूजीलैंड के ऑकलैंड में, जापान के क्योटो में, ईरान की राजधानी तेहरान में। तो इसका आंसर है बी, न्यूजीलैंड के ऑकलैंड में। भारत ने महावाणिज्यिक दूतावास खोलने की घोषणा की है न्यूजीलैंड के ऑकलैंड में। तो यहाँ पे देख लेते हैं, भारत जल्द ही न्यूजीलैंड के ऑकलैंड में महावाणिज्यिक दूतावास खोलेगा और न्यूजीलैंड में बड़ी संख्या में अनिवासी भारतीय रहते हैं। ऑकलैंड न्यूजीलैंड का सबसे बड़ा शहर है जो उत्तरी द्वीप के तट पर अवस्थित बंदरगाह शहर है। ओके, फिर देखते हैं अगला प्रश्न है और यहाँ पे आप देख लीजिएगा। सातवां प्रश्न है, हाल ही में पाकिस्तान में होने वाले प्रांतीय असेंबली के चुनाव में चुनाव लड़ने वाली पहली हिंदू महिला कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत। रश्मि प्रकाश, सवेरा प्रकाश, राधिका सवेरा, राखी बुनकर। तो इसका आंसर है सवेरा प्रकाश। ठीक है, पहली महिला जो असेंबली चुनाव लड़ रही हैं पाकिस्तान में सवेरा प्रकाश हैं। यहाँ पे इनकी फोटो देख लीजिए, सवेरा प्रकाश हैं और सवेरा प्रकाश पहली हिंदू महिला हैं जो पाकिस्तान में चुनाव लड़ रही हैं। और सवेरा प्रकाश पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी से चुनाव लड़ेंगी, P P P Pakistan people's party, ये उनकी पार्टी है, है यूसुफ अली जरदारी। ठीक है, और जो बेनज़ीर भुट्टो थी, ठीक है, बेनज़ीर भुट्टो पूर्व प्रधानमंत्री थी, उनकी हत्या कर दी गई थी, उनकी डेथ हो गई थी। तो उनके बेटे और उनके पति ने मिलकर ये पार्टी बनाई है, पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी। ठीक है, अगला आगे चलते हैं। हाल ही में किस गाइडेड मिसाइल विध्वंसक युद्धपोत को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है? A I N S Imphal, I N S Agartala, I N S Kohima, I N S Dispur. ठीक है, ये है I N S. ठीक है, तो इसका आंसर है I N S Imphal. ठीक है, I N S Imphal को शामिल किया गया है। ये आप यहाँ पे पिक्चर देख सकते हैं I N S Imphal की, ये स्वदेशी तौर पे बनाया गया, स्वदेशी है बिल्कुल। I N S Imphal नौसेना द्वारा स्वदेशी रूप से डिजाइन किए गए विशाखापट्टनम श्रेणी के चार विध्वंसक पोतों में से तीसरा युद्धपोत है। ओके, और इसे नौसेना के युद्धपोत डिजाइन ब्यूरो ने डिजाइन किया है। सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड मुंबई द्वारा निर्मित किया गया। किसने बनाया इसे? मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड द्वारा बनाया गया है। और यह बहुत शक्तिशाली है, बहुत पावरफुल है I N S Imphal. इससे ब्रह्मोस मिसाइल भी छोड़ी जा सकती है। ओके, यहाँ पे देखिए एक अच्छा प्रश्न है, नवा प्रश्न है, दो करोड़ यूट्यूब सब्सक्राइबर वाले वैश्विक राजनेता कौन बने हैं? अच्छा प्रश्न है, आप जान ही सकते हैं, आप एकदम सही लगा सकते हैं कौन हो सकता है, अपने ही प्रधानमंत्री जी हैं नरेंद्र मोदी जी। तो दो करोड़ यूट्यूब सब्सक्राइबर वाले वैश्विक राजनेता कौन बने हैं? नरेंद्र मोदी जी, भारत के प्रधानमंत्री। दसवां प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने भारत के आठ पूर्व नौसैनिक अधिकारियों को फांसी की सजा को माफ कर दिया है? ईरान, इराक, कतर या कुवैत? तो इसका आंसर है कतर। ठीक है, आंसर है कतर। अब हुआ क्या था कतर में? कतर की राजधानी है दोहा। दोहा स्थित अल दोहरा ग्लोबल टेक्नोलॉजी में कार्यरत भारतीय नौसेना के आठ पूर्व अधिकारियों को कतर में गिरफ्तार कर लिया गया था। क्यों गिरफ्तार किया गया था? इस बारे में कतर ने कहा कि इन पर इजराइल के लिए जासूसी करने का आरोप है। अल दोहरा ग्लोबल टेक्नोलॉजी कतर की नौसेना के लिए ठेका पर काम कर रही कंपनी थी जो इसे बंद कर दिया गया है। ठीक है, तो ये हो गया। फिर देखते हैं ग्यारहवां प्रश्न है, हाल ही में कौन सी I S F की पहली महिला महानिदेशक बनी है? बहुत अच्छा प्रश्न है और ये प्रश्न आने की संभावना है बिल्कुल। कौन सी I S F की पहली महिला महानिदेशक बनी है? नीना सिंह, सुरभि शर्मा, अवंती दीक्षित, राधिका रमेश। आंसर है नीना सिंह। ठीक है, नीना सिंह मैडम बनी है जो आईपीएस अधिकारी हैं। ये देखिए यहाँ पे आईपीएस नीना सिंह के हाथ में सीआईएसएफ की कमान। ओके, तो यहाँ पे उनके बारे में कुछ पॉइंट देख लेते हैं। नीना सिंह मणिपुर की, नीना सिंह को मणिपुर कैडर अधिकारी के रूप में भारतीय पुलिस सेवा में शामिल किया गया था। बाद में वह राजस्थान कैडर में चली गई और 89 में बैच की आईपीएस अधिकारी, 89 बैच की आईपीएस अधिकारी नीना सिंह इस साल 31 अगस्त को शीलवर्धन सिंह की सेवा निवृत्ति के बाद से सीआईएसएफ महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार संभाल रही थी। अब उन्हें फाइनल सीआईएसएफ की कमान दे दी गई है। ओके, धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए।